आटा चक्की और मसाला मिल का बिजनेस कैसे शुरू करें? हर वेक्ती चाहता है कि वो कोई ऐसा बिजनेस करें जिसे वो ज्यादा मुनाफ़ा कमा सकें ऐसे में अगर आप भी यही सोच रहे हैं तो हम आपको ऐसे बिजनेस के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे शुरू करके आप कम समय में ही ज्यादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं और यह बिजनेस आटा चक्की यानि फ्लोर मिल बिजनेस है आटा और मसाला ऐसी चीज़ें हैं जो हर घर की जरूरत हैं ऐसे में आजकल बाजार के सामान में मिलावट होने के कारण लोगे ने चक्की पर पिस्वाना ज्यादा पसंद करते हैं या फिर वो किसी ब्रैंड का आटा या मसाला इस्तिमाल करते हैं जिससे की मिलावट की गुंजाइश ना के बराबर होती है ऐसे में अगर आप खुद का आटा चक्की बिजनेस शुरू करते हैं आप एक ऐसी जगा कुच उने जहां आपका सारा सामान और मशीने अच्छी तरह से रखी जा सके अगर आप छोटा सा आटा चक्की बिजनेस शुरू करते हैं तो उसके लिए आपको एक छोटी सी दुकान की जरूरत पड़ेगी जो कि 200 से 300 वर्क फीट की होनी चाहिए इसके अलावा अगर आप एक ब्रैंड बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कम से कम 2000 से 3000 वर्क फीट जमीन की जरूरत होगी कौन-कौन से जरूरी लाइसन्स की आवशकता होगी अगर आप एक छोटा सा चक की बिजन्स शुरू करते हैं तो उसमें आपको किसी तरह के लाइसन्स की जरूरत नहीं होगी वहीं अपनी आटा चक की कमपनी खोलने के लिए आपको कई तरह के लाइसन्स की जरूरत पड़ेगी जैसे आपको अपने business का नाम register कराना होगा ताकि आपके brand के नाम से कोई दूसरा अपना business शुरू ना कर सके इसके अलावा आपको अपने business का tax registration यानी GST registration भी कराना पड़ेगा वहीं या business खाने से जुड़ा है इसलिए इस business के लिए आपको food license लेने की भी जरूरत होगी इसके अलावा आपको नगर निगम, नगर पालिका आदी से trade license लेने की भी जरूरत पड़ सकती है लागत कितनी लगेगी? अगर आप एक छोटा सा business शुरू करते हैं तो machine और जमीन पर आपके धाई से तीन लाख रुपे तक खरच होगे वहीं अगर आपके पास खुद की अपनी जगह है तो आपके जमीन या जगह के पैसे बच जाएंगे और आपको केवल machine खरीदनी पड़ेगी जो की 30 से 50 ज़ार रुपे तक की मिल जाएगी वहीं एक brand बनाने में machine, जगह, कर्मचारियों, license अनाजादे पर आपके 15 से 27 लाख रुपे तक लग सकते हैं मुनाफ़ा कितना होगा? ये एक ऐसा business है जिसकी demand हर जगह है घर हो या कोई bakery, हर जगे आटा या मसाले का इस्तमाल करके ही चीजें बनाई जाती हैं ऐसे में इस business को छोटे इस तर पर शुरू करने से आप महीने के 1000 रुपे कमा सकते हैं इसके अलावा अगर आप अपनी company खोलते हैं तो फिर आप इससे महीने के लाख रुपे कमा सकते हैं और अपने business को कई गुना आगे बढ़ा कर ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो आज के वीडियो में हमने जाना कि कैसे शुरू करें आटे और मसाली की मिल का business अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और business ideas के लिए हमें comment करके जरूर बताएं